हिंदू राष्ट्र था और हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र रहेगा।
ओए
ये कह रहे हिंदू राष्ट्र था, हिंदू राष्ट्र है। पहली बात तो इनसे ये जानना चाहता हूँ, हिंदू शब्द आया कहाँ से? हिंदू शब्द की परिभाषा बता।
श्री राम।
बस हो गया।
मोदी जी आएंगे, मोदी जी आएंगे।
मोदी जी का सपोर्टर है भाई।
एक मिनट भाई, इसको
हाँ आ जाओ।
अच्छा, इलेक्शन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में दो बड़े
इससे
हाँ
स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं, एक नरेंद्र मोदी और दूसरा है
सिर्फ रामायण के दो श्लोक सुनना चाहता हूँ। बोल दी भाई, श्लोक बोल दियो, राम जी का भक्त है तू।
सर जी।
रामायण के दो श्लोक सुनो,
सुनो, congress की सरकार आ गई ना, उस दिन जो बोलोगे हाँ आत्महत्या कर लूंगी सबके सामने।
congress के पार्टी है राहुल गांधी। ओए ओए खतरनाक भाई, खतरनाक।
और सुनो, और congress
देखो सुनो।
<laughs>
अच्छा
आ गया तो आप दिल्ली छोड़ के चले जाओ।
अभी वीडियो में सारा कुछ आने वाला, वीडियो बड़ी कमाल की होने वाली, वीडियो बड़ी कमाल की होने वाली भाई।
अभी ये कह रही है कि अगर bjp की सरकार नहीं आई तो मैं आत्मदाह कर लूंगी।
<clears throat>
हमने इनको भी देखा और इन जैसे कई बाबा को। एक बाबा कहता हिंदू राष्ट्र बनाओ नहीं तो मैं मर जाऊंगा, आत्मदाह कर लूंगा, आग के हवाले कर दूंगा। चार बार कर चुका, अभी तक मरा नहीं वो, अभी तक आत्मदाह नहीं किया उनने।
ओए
तो राम राज चाहते हैं ना, सबके दिलों में राम राज चाहना चाहते हैं।
तो रामराज ऐसे आएगा कि तुम जय श्री राम चिल्लाओ और किसी का कत्ल कर दो, ऐसे आएगा?
कौन कौन करता है जय सिया राम करके कत्ल?
ओए
किसने किया आज तक, ये बताओ आप।
भाई बता देता हूं,
Hey we go, अस्सलाम वालेकुम एंड welcome to React King. मेरा नाम है तंजील और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel React King. So guys, आज मैं रिएक्ट करने वाला हूं दो इंडियंस के दरमियान एक चलती बहस इलेक्शन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को लेके। और अगर आप मुझे इंडिया से देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, let's check it out.
सबसे पहला सवाल आपसे जुड़ना चाहेंगे कि आने वाले वक्त में चुनाव है तो देश का प्रधानमंत्री कौन बन रहा है?
देखो मैं ये कहता हूं, ये देश प्रतिभाओं का देश है, एक सौ चालीस करोड़ लोगों का देश है, ठीक।
हाँ। हाँ।
और जब भी congress की सरकारें रही हैं या चुनाव लड़ने आई हैं तो congress ने कभी पहले चेहरा नहीं दिया, इंदिरा गांधी और नेहरू जी को छोड़ के, ठीक। तो भैया लेकिन ये बात तय है कि जब भी कोई प्रधानमंत्री दिया जाता है वो बेस्ट दिया जाता है, एजुकेशन वाइज भी, नॉलेज वाइज भी और दूरदर्शी दिया जाता है, ठीक।
हम्म बिल्कुल।
सोनिया गांधी ने चुनाव लड़ा था, बहुत लोग कहते हैं रिमोट वाली सरकार, तो ये भी तो ध्यान रखो जीती कौन थी, सोनिया गांधी जीती थी, ठीक। और भैया
लेकिन वो दौर कुछ और था, ये दौर कुछ और है, फर्क है दोनों में।
देखो दौर क्या है भाई, लोग कहते हैं मोहल्ला बिगड़ गया, जमाना बिगड़ गया, दौर क्या है, हम और आप हैं, कुछ नहीं बिगड़ता।
हम्म
हम बिगड़ गए तो जमाना बिगड़ गया, हम ठीक तो जमाना ठीक, ठीक।
बिल्कुल सही बात है यार, बिल्कुल ठीक बात है।
तो भैया congress का दौर आ रहा है, हर दस साल बाद डिकेड, एक डिकेड के बाद माहौल बदलता है, ठीक है। जो लोग दो हज़ार चौदह में अट्ठारह के थे, आज वो अट्ठाईस के हैं, जिम्मेदारियों के तले हैं, ठीक।
दस साल बाद। हम्म
महंगाई समझते हैं, बेरोजगारी समझते हैं, इसलिए bjp नहीं आएगी। वो जुमला भी समझते हैं, ठीक है, इसलिए congress जरूरी है।
लेकिन bjp का नारा है कि इस बार चार सौ पार।
ओए चार सौ पर।
वो बुरी बात नहीं सुनी आपने, bjp का नारा इस बार चार सौ पार congress सरकार, पूरा नहीं सुना आपने, आधा है, आगे की लाइन भी तो है, आप पूरा सुनो, ठीक है।
<laughs>
चार सौ पार congress सरकार, ठीक है।
लेकिन लेकिन प्रधानमंत्री ने जो प्रधानमंत्री ने जो काम किया, हाँ
ओए ओए
तुम भी यही हो और हम भी यही हैं।
इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, हाँ
यदि
congress का
नहीं मैं नहीं तो कंधे
हाँ क्या
सपोर्टर है ये बंदा लगता।
नहीं नहीं बेटा सुनो, मैं खुद मेरी देखो चौहत्तर साल की उम्र हो गई, सुनो
दुनिया चार दिन की है।
हम्म
चौहत्तर साल की उम्र हो गई, किराए में रह चुकी मैंने, अब नरेला में रहती हूँ। सुनो, किस्तों में मकान ले रखी हूँ।
हम्म
सुनो, और मेरे नाम मंजू है, मैं आज भी बोल रही हूँ, यदि congress की सरकार हो गई है, सुनो congress की सरकार आ गई ना, उस दिन जो बोलोगे हाँ आत्महत्या कर लूंगी, सबके सामने।
ओ
और सुनो, और congress नहीं और मोदी आ गया तो आप दिल्ली छोड़ के चले जाओगे।
देखो सुनो, अच्छा नहीं मैं तो नहीं छोड़ के जाऊंगा, मेरा देश है, मोदी आ जाए योगी आ जाए, मैं तो जमीन पर लेट जाऊंगा, कोई भेजेगा जब भी जकड़ जाऊंगा मैं,
बताओ।
ओए
मैं तो नहीं जाने का, मेरा देश है, ठीक, और मैं जीऊंगा भी यहीं मरूंगा भी यहीं। तो ठीक, सुनो अभी ये कह रहे हैं, सुनो सुनो एक मिनट एक मिनट, अभी ये कह रही है कि अगर bjp की सरकार नहीं आई तो मैं आत्मदाह कर लूंगी।
सही, बड़ा चैलेंज कर दिया भाई आंटी ने, बड़ा चैलेंज है भाई। हम्म
हाँ।
हमने इनको भी देखा और इन जैसे कई बाबा को भी देखा एमपी में। एक बाबा एमपी में कहता हिंदू राष्ट्र बनाओ नहीं तो मैं मर जाऊंगा, आत्मदाह कर लूंगा, आग के हवाले कर दूंगा। चार बार कर चुका, अभी तक मरा नहीं वो, अभी तक आत्मदाह नहीं किया उनने। तो ये पॉलिटिकल लोग हैं, नाम मैं भूल रहा हूँ, आप कर लेना गूगल। नहीं नहीं है, है।
क्या कि बाबा परमहंस भी है।
जी। तो द, देखो देखो क्या होता है, हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र था और हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र रहेगा।
ऐसा है रियल में।
हिंदू राष्ट्र किसी को बनाने की जरूरत नहीं है, हिंदू राष्ट्र लोगों के दिल में है, ठीक है। और क्या होता है कि हिंदू राष्ट्र था और हिंदू राष्ट्र है, कोई ऐसा नहीं है। लोग पॉलिटिक्स के लिए कहने लगते हैं, कहने लगते हैं
एक मिनट एक मिनट, इस पे मेरा भैया आपत्ति है। ये कह रहे हिंदू राष्ट्र था, हिंदू राष्ट्र है।
और है और
पहली बात तो इनसे ये जानना चाहता हूँ, हिंदू शब्द आया कहाँ से? हिंदू शब्द की परिभाषा बता दो।
रहेगा।
क्वेश्चन।
हिंदू से महा हिंद हिंद महासागर से आया हिंदू राष्ट्र, हिंदू।
एक मिनट, गलत बोल रहे हैं भाई, ये गलत बोल रहे हैं, मैं क्लियर कर देता हूँ, नॉलेज लो। एक मिनट भाई, जब मुगल इंडिया में आए तो भारत की जो सबसे प्राचीन सभ्यता है, दिल्ली में बगल में ही साइंस म्यूजियम में पढ़ लेना, सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम है हड़प्पा सभ्यता, और हड़प्पा का दूसरा नाम है सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक।
हम्म
तो जब मुगल आए तो उन्होंने यहाँ के लोगों को सिंधु घाटी के नाम से जाना, ठीक है, यहाँ के देश को सिंधु घाटी।
वाह,
तो सिंधु का जो फारसी ट्रांसलेशन है, उर्दू भाषा की जो लिपि है फारसी, सिंधु का जो फारसी ट्रांसलेशन है उसको हिंदू कहते हैं, और वहीं से आया हिंदू, पहली बात। और दूसरा मैं चैलेंज देता हूँ, चार वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, धर्मवेद, सामवेद, ठीक ठीक।
ओए होए होए, बड़ा नॉलेज है भाई का भाई।
इसके अलावा अठारह पुराण, कल्कि रामायण, वाल्मीकि रामायण, रामचरितमानस, ठीक, गीता, ठीक, और तुम्हारे जितने खंड हैं, ठीक, जितने कांड है, सुंदरकांड वगैरह सब मिला के किसी भी किताब में जो ऋषियों की लिखी हुई हो उसमें हिंदू शब्द फाइंड करके बता देना।
ये क्या है, ये किसके नाम ले रहा है, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता। ये गीता, ये I think Hindu धर्म की बुक्स थी I think, comment section में जरूर बताइएगा।
भाई धर्म का नाम है सनातन या शाश्वत धर्म, ठीक। हिंदू राष्ट्र कैसे बन जाएगा? और दूसरी बात, हिंदू राष्ट्र भाई से बता रहा हूं ना, पहले कभी था, ठीक, आर्य राष्ट्र था, सनातन राष्ट्र था। और सुनो, तुमने देखा होगा माता आती है, सब में आती है, काली माता आती है, दुर्गा माता आती है, और जब माता देखा कि औरतों की आ रही है तो आदमियों के भी आने लगे भैरव बाबा।
बड़ी बात।
आज तक किसी में राम जी देखा क्या?
क्योंकि भैरव बाबा आएंगे तो तांडव मचाएंगे, दुर्गा माता आएगी तो तांडव मचाएगी, लेकिन जिस दिन राम जी आ गए ना किसी पर, उस दिन वो तमीजदार हो जाएगा, दूसरे से तमीज से बात करेगा, ठीक है, भाई का सगा हो जाएगा।
वाह।
इसलिए तो रामराज चाहते हैं ना, सबके दिलों में रामराज चाहना चाहते हैं।
तो रामराज ऐसे आएगा कि तुम जय श्री राम चिल्लाओ और किसी का कत्ल कर दो,
हम्म।
कौन कौन करता है जय सिया राम करके कत्ल, किसने किया आज तक, ये बताओ आप।
ऐसे आएगा? भाई बता देता हूँ भाई, राजस्थान में पहलू खान, अलवर खान, ठीक, राम राम जय श्री राम के नारे लगा के उसकी हत्या कर दी। झारखंड में तबरेज, ठीक, जय श्री राम के नारे लगा के उसकी हत्या कर दी। दादरी में दादरी में ठीक, दादरी के अंदर है इखलाक अहमद, ठीक है, जय श्री राम, सिर्फ मांस होने का शक था, नारे लगाए और हत्या कर दी।
वाह भाई का नॉलेज है भाई। <laughs> कोई टिक पाएगा इसके आगे बंदे के?
और अभी जो कांड हुआ हरियाणा का, ठीक है, जुनेद और एक और भाई था, क्या नाम था उसका, नसीर, उन दोनों की गाड़ी में फूंक कर हत्या कर दी। सब कुछ राम के नारे के तले हुआ। और यही अगर अल्लाह अकबर के नारे के तहत हो जाता ना, तो ये देश आतंकवादियों का देश, कहते मुसलमान सारे आतंकवादी हैं, ठीक है।
ओ
सुनो,
आप ये आ, नहीं नहीं आप ये आप ये बताइए कि राम के नाम पे हत्याएं हो रही हैं, ठीक है,
ओए होए होए,
हो रही है
आप आपका कहना ये है, ये बताओ आज तक कौन सा हिंदू, कौन सा गौ सनातनी जो टेररिस्ट नाम हुआ हो किसी ने भी, ठीक है।
नाथूराम गोडसे आजाद भारत का पहला हिंदू, आजाद भारत का पहला आर एस एस का नेता नाथूराम गोडसे, जिसके पैदा होने से तीन पहले तीन लड़के पहले ही मर गए उसकी माँ के, इसलिए उसको नाक में नथनी पहना के नौ साल तक लड़की बना के रखा, नाम था राम, रख दिया नाथूराम, वो था आजाद भारत का पहला आतंकवादी, ठीक।
ये तो जैसे बंदा घर से याद करके आया यार सब कुछ।
और सुनो, अभी कश्मीर में पकड़ा गया था एक डी जी पी, ठीक, क्या नाम था, परमिंदर सिंह नाम था, ठीक, वो वो आतंकवादी साबित हुआ।
आप उनकी बुक पढ़ना, मैंने तो उतना पढ़ा नहीं है लेकिन जितना मैं जानता हूँ, नाथू नहीं नाथूराम गोडसे की आप बात कर रहे हो, ठीक है।
फिर कैसे बोल रहे हैं?
आप ये बताओ गांधी जी चाहते तो भारत के दो टुकड़े नहीं होते, भारत एक ही रहता, ठीक है।
It is called WhatsApp university ज्ञान। मैं अभी बताता हूँ, गांधी जी चाहते भाई देश, मैं एक मिनट क्लियर कर देता हूँ भाई, इसलिए कहता हूँ किताबें पढ़ा करो भाई।
हाँ हाँ।
जब देश की अवधारणा चली थी उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद, अरे यार अगर ये किसी में लगा दे भाई, गांधी जी के विरोध में कौन लिख रहा है?
ये भी किताब पढ़ के ही बोल रहे हैं, व्हाट्सएप थोड़ी पढ़ते हैं।
आर एस एस लिख रहा है, हिंदू विचारक लिख रहा है। कोई भी साहित्यकार और इतिहासकार की किताब जो आर एस एस और हिंदू संगठनों से संबंधित नहीं होगा, अगर वो गांधी जी के बारे में बताए,
लेकिन लेकिन जवाहरलाल नेहरू की जिन्ना की जिद और जवाहरलाल नेहरू की वजह से ये सारी चीजें हुई ना। गांधी जी चाहते तो ये सारी चीजें कर सकते थे, उनके हाथ में सब चीजें था।
क्या कर सकते। अच्छा, muslim लीग का नाम सुना तुमने?
जी सुना है, muslim लीग के जिन्ना थे उसके अध्यक्ष, अध्यक्ष थे जिन्ना,
कौन थी वो? क्या थे जिन्ना? देश की आज़ादी में किस किस का योगदान था?
muslim लीग का था,
दो पार्टियां बताओ भारत की, दो पार्टियां।
muslim लीग और congress.
muslim लीग और और
Congress.
The national Congress convent नाम था पूरा, ठीक।
कॉन्वेंट। हाँ
तो भैया दो पार्टियां थी, ठीक। एक जैसे यहाँ पर आर एस एस है जो हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहा है, ठीक। अगर आज हिंदू राष्ट्र की मांग गलत नहीं है इन संगठनों द्वारा, तो उस टाइम पर muslim लीग द्वारा मुसलमान राष्ट्र की मांग गलत कैसे हो गई? पहली बात, ठीक।
ओए ओए, पॉइंट है, पॉइंट है भाई।
दूसरी बात भैया, उस टाइम के हिसाब से, ठीक, वहाँ का एक बंदा था जिन्ना, भाई वो एक धार्मिक संगठन का अध्यक्ष था, ठीक, आज़ादी में योगदान था। उनने कहा भाई हमें धर्म के आधार पर राष्ट्र दे दो, ठीक, हमारी पॉपुलेशन, दोनों बड़े नेता थे, दोनों बड़े नेता थे, उस टाइम का बंटवारा हो गया, ठीक, गांधी जी के कहने पर नहीं हुआ, पहली बात, ठीक। लेकिन गांधी जी ने क्या कहा कि भाई आपस में विवाद नहीं होना चाहिए, ठीक।
हम्म
गांधी जी ने एक सुलह समिति बैठाई थी उसके लिए, उसको लेकर, और जवाहरलाल नेहरू का तो कोई लेना देना ही नहीं इससे।
हम्म एग्जैक्टली।
अब इनको ये पता है इस बारे, इसके बाद पता है क्या कहते हैं, जब ये बात है, ये आज़ादी के तुरंत बाद की बातें हैं, उस टाइम की परिस्थिति।
ले, लेकिन लेकिन उस उस समय सरदार वल्लभ भाई पटेल के लिए नियुक्त किया था गया, गया था ना उन, उन, उन उनको उनको
क्या तीन वोट मिले थे वल्लभ भाई पटेल को और बाकी के नौ वोट किसी और को मिले थे, फिर भी वो उनमें से किसी को नहीं बनाया, ठीक है, नेहरू को बनाया गया। क्यों बनाया गया वो भी
नेहरू को तो कोई एक भी वोट ही नहीं मिला, चुना ही नहीं था उनने।
नेहरू चुनाव
आप ये बताओ। और मैंने ये, ये उसमें ठीक है, ये गांधी जी के गांधी जी वजह के जवाहरलाल नेहरू जी बने हैं, गांधी जी के वजह से जवाहरलाल नेहरू जी बने हैं।
हाँ
और और सबको पता भी था कि जिन्ना जिन्ना को प्रधानमंत्री बना दिया
क्या बने इसमें?
लेकिन इस देश के
जाए।
एक मिनट एक मिनट, ये ये अभी फिर गलत है,
ए, इस देश के एक भी मुसलमान जिन्ना का सपोर्ट नहीं करता है।
नहीं एक मिनट एक मिनट
आप पूरे मोहल्ले में जाकर के सर्वे कर लीजिए।
भाई, ये कह रहे हैं ये कह रहे हैं कि भाई गांधी जी के वजह से जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री बने, पहली बात। नेहरू जी प्रधानमंत्री बने देश में पहले इलेक्शन के बाद, उससे पहले वो किसी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से तीन साल तक झंडा फहराया देश में, वो राष्ट्रीय राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर फैलाया, प्रधानमंत्री के तौर पर नहीं फैलाया, पहली बात।
हम्म हम्म
पटेल प्रधानमंत्री क्यों नहीं हुए? भाई पटेल जी की, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो मृत्यु हो गई उन्नीस सौ पचास में हो गई, और पहला जो डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुआ वो उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में हुआ, ठीक। तो भैया वो कैसे प्रधानमंत्री बन जाते, ठीक। उससे पहले वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर झंडा फहराया, कहते हैं सैंतालीस में आजाद हो गया, तीन साल झंडा कैसे फहराए? राष्ट्रीय अध्यक्ष थे वो, प्रधानमंत्री नहीं थे, और राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते ही फैसले लिए थे। भारत गणतंत्र राज्य कब घोषित हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, और लागू कब हो गया, वैसे औपचारिक रूप से कब हो गया?
बड़ा नॉलेज है भाई बस बंदे का,
छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ठीक है।
बहुत नॉलेज है भाई।
अब भाई साहब व्हाट्सएप का ज्ञान सुन लो ध्यान से, भाई गांधी जी ने कोई बंटवारा नहीं किया, ठीक। गांधी जी ने उस टाइम के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से जो बेस्ट था वो डिसीजन लिया।
हम्म हम्म
कश्मीर के मुद्दे पर भी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो बेस्ट डिसीजन था, कश्मीर भारत का राज्य नहीं था, राजा हरिप्रसाद शासक थे वहां के, ठीक है। और भाई वो किसी में नहीं मिलाना चाहते थे, वो स्वतंत्र राष्ट्र चाहते थे कि भाई भाई हमारा राज्य स्वतंत्र है, अलग राज्य की मांग थी। फिर भी उसको किसी संधि के तहत, तीन सौ सत्तर की संधि के तहत भारत का हिस्सा बनाया। ये नेहरू की उपलब्धि है, ये सब तुम कमी बना के पेश करते हो।
आप इनकी बातों से सहमत हैं?
ओहो बड़ा
इनकी बातों से सहमत हैं, लेकिन देखो लेकिन लेकिन सबसे बड़ी बात है ना, देखो गांधी जी भगवान कहे जाते थे, पिता बोलते हैं ना अपन, ठीक है ना, राष्ट्रपिता बोलते हैं, उपलब्धि देते हैं राष्ट्रपिता जी की, तो वो चाहते तो कुछ भी कर सकते थे, ठीक है।
वाह।
कैसे उनकी देखो बात जिन्ना भी मानता था, जवाहरलाल नेहरू भी मानते थे, ठीक है।
उन्होंने चाहा कि हमें आज़ादी मिले, आज़ादी मिल गई।
और इसके बाद आज़ादी मिल गई, लेकिन आज़ादी इस इस किस काम की वो आज़ादी, ये बताओ किसी की, ये बताओ आज मैं आज़ाद हूँ, अगर मेरे मृत्युशैया से आज़ादी मिले, वो किस काम की जब भारत के दो टुकड़े हो जाए, एक माँ के दोनों अलग अलग भाग हो जाए, ये भाग अलग, ये भाग अलग।
हाँ ये क्वेश्चन पूछ रहे वाला कोई।
ये बताओ उसके माँ से, भारत माता से पूछो ना।
तो फिर गंधार को कोसे सबसे पहले तो ये जिन्ना अफगानिस्तान गवा दिया, गंधार को कोसे, गंधार के राजा को कोसे, राजा धनानंद को कोसे, ठीक, जिसने भैया पूरा गंधार गवा दिया, अफगानिस्तान में मिला दिया।
हम्म
भाई वो भी तो चाहिए अखंड भारत में।
ओहो,
नहीं नहीं तो नहीं तो उसका नहीं नहीं ये बात है, लेकिन उसके अशोक, सम्राट अशोक का नाम तो सुना होगा सब लोग ने।
वो भी तो अखंड भारत।
हाँ सुना है,
तो सम्राट अशोक ने एक बार पूरा अखंड भारत बनाया कि नहीं बनाया, बताओ। ठीक है,
इधर आइए, हाँ इधर आइए सर, इधर आइए, इधर आइए।
अखंड भारत, ये तीनों मुल्कों को मिला के अफगानिस्तान,
सम्राट अशोक कौन से वंश का था?
चंद्रगुप्त, गुप्त वंश,
पाकिस्तान और इंडिया जो है, इन तीनों को मिला के अखंड भारत I think बोलते हैं।
मौर्य मौर्य
ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
मौर्य मौर्य मौर्य।
ठीक है, तो कोई बात नहीं।
चलिए कोई नहीं, फिलहाल मोदी जी के काम से खुश हैं।
चलो मोदी जी के काम, मोदी जी के नहीं, मोदी जी, अरे इतिहास के देखो, इतिहास के बारे में हमें उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ठीक है, लेकिन हम मोदी जी के मोदी जी के हर एक काम से खुश हैं और पूरी जनता को मोदी जी के हर एक काम से खुश रहना चाहिए, लेकिन राज्यों से हम दुखी हैं, ठीक है।
छोड़िए छोड़िए मोदी जी के काम, इतिहास में जाएंगे तो बहुत लंबी कहानी है। मोदी जी से खुश हैं, मोदी जी से खुश हैं, मोदी जी आ रहे हैं।
मोदी देखो, राज्य में कोई भी आए, चाहे congress आए चाहे आम आदमी आए, हमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन
एक घोटाला पूछना चाहता हूँ उनसे, मोदी जी की तारीफ कर रहे हैं, ये मोदी जी के काम से खुश हैं।
राष्ट्र में तो वही रहेगा, ठीक है, मोदी रहेगा,
कोरोना में कोरोना में भाई भारत में जब भी कोई बीमारी आती है, आपदा आती है, डिजास्टर आती है, एक राहत कोष है जिसे राष्ट्रीय राहत कोष बोलते हैं, तो वहां से पैसा निकलेगा और उस बीमारी के टाइम पे खर्च होगा, ठीक ठीक है, उस आपदा के टाइम पे खर्च होगा।
पूरी दुनिया में आता है यार।
मोदी जी ने ये सब होने के बावजूद एक फंड बनाया, उसका नाम था पी एम केयर फंड, आप सभी जानते हैं कोरोना में, ठीक।
हम्म
और देश के सभी लोगों से अपील करी कि आपकी जो इच्छा हो इसमें डालो। बहुत सारे लोगों ने पैसा डाला, कुमार विश्वास ने भी डाले थे, ठीक है, दो लाख रुपए, ठीक। अब सुनो, अब इसके बाद बहुत सारे लोगों ने पैसा डाला, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है, देश की सेवा के लिए मांगा। तो जब उसके बाद कुमार विश्वास ने आर टी आई डाली कि मैंने जो दो लाख डोनेट किए वो कहाँ खर्च हुए, तो फिर ये जवाब क्यों आया कि ये वाला जो फंड है, ये जो पैसा है, ये आर टी आई के दायरे में नहीं आता। तो भाई पी एम केयर फंड में जो घोटाला हुआ वो पैसा कहाँ है? ठीक, मोदी जी ने उन पैसे का क्या किया, जवाब क्यों नहीं देते मोदी जी? दूसरी बात, मोदी जी मनमोहन सिंह को कहते हैं चुप रहते थे, बोलते नहीं थे, फिर भी
वाह।
सही सही कहा उनने, ये सही कहा।
हाँ सुनो सुनो, हाँ मैं
आज तक आज तक मोदी जी किसी, सॉरी मनमोहन सिंह किसी चीज में बोले हैं क्या?
कौन गूंगा अभी साबित कर देता हूँ, सुनो। मनमोहन सिंह दस साल में नौ बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, हर साल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, दसवीं बार में सरकार चली गई, ठीक। ये प्रधानमंत्री अभी नौ साल से एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करी?
लेकिन ये बताओ, हर बा, हर बार विदेशों में कहीं भी जाओ, ठीक है,
गूंगा कौन
अरे अभी अभी मौन पे बात हो रही है ना।
देश में प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करी? देश में गूंगा कौन, प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करी मोदी जी ने?
हर बार हर बार करते हैं कि किस चीज में नहीं की, ये बताओ आप।
वाह।
किसी चीज में नहीं करी। साल में एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है सरकार की, जिसमें जवाब देने होते हैं पत्रकारों के कि देश के लिए क्या किया। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बताओ जब की हो आज तक, बताओ।
मोदी जी ने कितने प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं?
आज तक देखो उनने हर बार हर बार का
नरेंद्र मोदी ने आज तक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की।
काम में बिजी रहते हैं ना, काम
जवाब दिया है।
बताता यहाँ तक कि सुनो और बताता हूँ, सच्चाई नहीं पता, अमेरिका गए थे, अमेरिका
ना यार, ऐसा कैसे
काम में जी मैच देखने जा सकते हैं, यहाँ पे कोई स्कूल का मुहूर्त करने जा सकते हैं, जहाँ पे चाहिए वहाँ पे सबसे आगे अपनी फोटो खिंचवाने के लिए जा सकते हैं। ये काम प्रधानमंत्री के थोड़ी ना।
तो कह रहे हैं कि मोदी जी फिर से,
मोदी जी का कौन सा है कि अपना फेस दिखाना हर जगह, प्रधानमंत्री का थोड़ी ना।
आप ये बताओ, हर हर व्यक्ति से मन की बात से लेकर मन की बात से लेकर सबके पास से बात करते हैं। बताओ, हर एक व्यक्ति के व्यक्ति की मन की बात जानते हैं, मन की बात हर व्यक्ति के घर सब चीजें बात करते हैं। बताओ कौन सी चीजें नहीं करती हैं, ठीक है। और प्रेस का बाहर रहा, देखो जो न्यूज न्यूज वाले जाए तो क्यों नहीं करेंगे बताओ, क्यों नहीं करेंगे बताओ?
करने के लिए टाइम नहीं उनके पास। न्यूज वाले को वो बुलाएंगे तो जाएंगे, उनके घर के बाहर आके धरना दे देंगे।
ये बताओ, सबके सबके पास न्यूज वाले जाते
हैं, थोड़ा हमें बताया
ज्यादा तपा हुआ बंदा लग रहा है।
एक बार उनके गेट के आगे खड़े होकर दिखा दो पांच मिनट।
तो सब सबको ही खड़े हो खड़े हो।
नरेंद्र मोदी
एक फिलहाल मोदी जी आ रहे हैं चौबीस में?
अरे नहीं आ रहे, कैसे भी नहीं आ रहे भाई, नहीं आ रहे,
मोदी जी आ रहे हैं,
आ रहे आ रहे आएंगे आएंगे आएंगे।
अच्छा,
जय श्री राम।
बस हो गया।
मोदी जी आएंगे, मोदी जी आएंगे।
एक मिनट भाई, इसको इससे रामायण के दो श्लोक सुनना चाहता हूँ।
मोदी जी आएंगे।
बोल दी भाई, श्लोक बोल दियो, राम जी का भक्त है तू। रामायण के दो श्लोक सुनो
श्लोक का नहीं पता सर
भाई। तो अरे यार देखो ये हालत है।
ओ यार नाक कटवा दी भाई तुमने।
बिहारी
अब सुनो सुनो।
देव पूज पद कमल तुम्हारे, सुन नर मुन सब होय सुखारे, कौन सकाज।
हाँ समझ रहे हो, जिसको ज्ञान है वो नारा नहीं लगाएगा और जो ज्ञानी है वो खूब चिल्लाएगा, ठीक है भाई। जो जो राम जी को पढ़ लेगा ना वो चीखेगा नहीं, शांत होगा, ठीक। पहले हम जब राम, हमारे अड़ोस पड़ोस में बहुत लोग थे, भैया राम राम, भैया राम राम, और भाई भगवान के लिए जाते थे ना पूजा कर, जय श्री राम, प्यार से बोलते थे। अभी क्या लगा रखा, जय श्री राम, भैया किसी पड़ोसी को बुला रहा, ठीक, निकल बाहर घर से, कहाँ है तू, ठीक है, श्रद्धा से ले भाई, तमीज से ले, भगवान का नाम है भाई।
वाह, क्या बात है, बहुत ही सेंसिबल बात है, बहुत ही सेंसिबल एग्जैक्टली, बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा सेंसिबल बात की भाई ने यार। मैं इसे बहुत ज़्यादा इससे ये लास्ट वाली बात बहुत मज़े की थी कि जब आप किसी चीज़ के एक्चुअल में भगत होते हो या किसी चीज़ के फॉलोअर हो तो उसके लिए आपके दिल में कोई थोड़ी मतलब आपकी काइंडनेस होनी चाहिए। उसको देखने के मतलब उसको फॉलो करते हुए आपके दिल में कुछ ऐसा होना चाहिए कि मतलब आप कोई बिल्कुल इस तरह की कोई उल्टी पुल्टी हरकत ना करो कि दूसरे उससे मुतासिर हो। इवन वो आपको अच्छा समझने की बजाय उल्टा समझने लगे और गलत समझने लगे और आपके धर्म को, आपके उस जिसकी जिसको आप फॉलो करते हो उसको गलत समझना शुरू हो जाए। तो ये बड़ी अच्छी बात की लास्ट में इस बंदे ने। और शुरू में शुरू से एंड तक मैंने इस बंदे की जितनी भी बात सुनी मतलब फुल नॉलेजेबल थी और इसके किसना मतलब इसका स्ट्रॉन्ग नॉलेज था, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड था इसका।
हिस्ट्री के ऊपर स्पेशली, और इस इवन डेट्स इसको याद हैं और मतलब हर चीज़ की एक एक चीज़ के कौन सा कहाँ से राज्य अलहदा किया गया, कहाँ से ये चीज़ अगर इकट्ठी होती तो क्या होती, जिन्ना कौन थे, गांधी का क्या विजन था, मतलब हर चीज़ को इसने लेके बहुत ज़बरदस्त एलेबोरेट किया। जिस चीज़ का क्वेश्चन पूछा उसने उसने उसकी वो लकीर खींच के एक बाल की खाल उतार दी पकड़ के। तो गाइज़ ये होती है भाई बंदे के पास नॉलेज और सही फॉलोअर इसको बोलते हैं कि जो बंदा मतलब एक्चुअल जो से ना फैक्ट्स के ऊपर बात करता है, तो ये बंदा होता है इस तरह का, मतलब जिसके पास ना नॉलेज होगा ना वो बंदा बहस भी नहीं करेगा और एक्चुअल फैक्ट्स के ऊपर आ, आपके साथ बहस करेगा, अगर करेगा भी तो बिल्कुल फैक्ट्स रखोगे वो मानेगा भी और आपको बात मनवाएगा भी आपसे। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो, होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक कर देना ज़रूर वीडियो को, अगर अभी तक आप यहाँ पर पहुँच चुके हो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।